हेलो दोस्तों, आज बनाते हैं एक नई रेसिपी, एक नई तरीके से व्रत वाली रेसिपी बनाएँगे, वो भी सूप, साबूदाना, आलू, भर भर के ड्राई फ्रूट्स जो आपके मेटाबॉलिज्म को अच्छे से काम करें। लेते हैं कुछ ड्राई फ्रूट, उसका लेंगे मूंगफली के दाने, सेब, टमाटर, आलू, धनिया, अदरक, मिर्च। ये सारे INGREDIENT लेने के बाद इसकी अब अच्छी तरीके से कटिंग करेंगे। देख सकते हैं मैंने आलू ले लिया, आलू को पहले काटूँगा। आलू पूरी तरीके से कट चुके हैं। उसके बाद इसे उठाकर एक बाउल में सर्व कर देंगे। पानी, पानी डालकर सर्व करेंगे कि आलू ब्लैक ना पड़े। उसके बाद करेंगे कटिंग टमाटर के। टमाटर एक फ्रूट माना जाता है, अगर आप खाते हैं व्रत, व्रत में तो आप इसे ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। उसके बाद कढ़ाई चढ़ाते हैं, कढ़ाई में डालते हैं दो तीन चार पाँच काली मिर्च, उसका थोड़ा सा जीरा टेबल एक टेबल स्पून लगभग। उसका इसको अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे। ये अच्छी तरीके काली मिर्च जो रहेगी ये अच्छा तरीके से टेस्ट लाएगा, और जीरा, भुना हुआ जीरा। उसके बाद इसमें डालते हैं एक टेबल स्पून लगभग नमक। नमक डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे। उसके बाद इसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। उसके बाद इसके ईमानदस्ते में धर कर कूट लेंगे। चढ़ाते हैं कढ़ाई, कढ़ाई में डालते हैं वन टेबल स्पून घी। घी ऐड करने के बाद इसमें डालते हैं मूंगफली के दाने। दाने को अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे, मतलब भून लेंगे अच्छी तरीके को। इतना रोस्ट करेंगे कि मूंगफली के दाने चिटकने लगे। देख सकते हैं बीच बीच में चिटक चुके हैं। उसका जैसे एक बाउल में सर्व कर लेंगे। बाउल में सर्व करने के बाद में अगर आपको घी कम लग रहा है तो घी और ऐड कर सकते हैं। अब इसमें डालते हैं ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स इतना पकाएँगे कि जो किशमिश पड़ी हो पूरी तरीके से फूल जाए, अपने आप फूल जाएगी। देख सकते हैं किशमिश पूरी तरीके से फूल चुकी है। ज़्यादा नहीं पकाएंगे रोस्ट, ज़्यादा नहीं रोस्ट करेंगे। उसका इसी, इसी मूंगफली के दाने में बाउल में इसी में सर्व कर लेंगे। सर्व करने के बाद इधर साइड में इसे रख देंगे। और आपका, आपके पास Makhana का लावा हो तो भी आप फ्राई कर सकते हैं। उसके बाद में इसमें ऐड करते हैं एक टेबल स्पून जीरा। जीरा ऐड करने के बाद आलू ऐड करते हैं, कच्चे आलू ऐड करेंगे। आलू को भी अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे, मतलब भूनेंगे, पकाएंगे। आलू जब पूरी तरीके से पक जाएगा तब इसे अलग रख देंगे। अब आते हैं अपने पेस्ट पे। लेते हैं कोरिएंडर मतलब धनिया, और लेते हैं अदरक, हरी मिर्च। इसको अच्छी तरीके से पीस लेंगे, पीस के अलग रख देंगे। देख सकते हैं आलू मेरा पूरी तरीके से पक चुका है। अब आते हैं साबूदाना पे। साबूदाना को पहले से भिगा के रख दिया हूँ। उसके बाद इसे अच्छी तरीके से देखता हूँ फोड़ के पका, मतलब फूल गया है कि नहीं फूल गया है। देख सकते हैं मेरा साबूदाना पूरी तरीके से फूल गया है। अब इसी आलू में सर्व कर देंगे साबूदाना। साबूदाना सर्व करने के बाद इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे, साबूदाना को मिक्स करेंगे आलू में और थोड़ा भूनेंगे, क्योंकि बॉयल किया हुआ आलू दा-, साबूदाना नहीं है, ये पहले से मैंने भिगो के रख दिया था कम से कम पाँच मिनट पहले। अब साबूदाना पूरी तरह से भून, भून चुका है। उसके बाद इसमें ऐड करते हैं टमाटर।
टमाटर ऐड करने के बाद में इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून लगभग नमक, वो भी Sendha Namak डालेंगे। Sendha Namak डालने के बाद में अब मैंने पेस्ट उधर पीस लिया था, अदरक, मिर्च और करिएंडर मतलब धनिया के डंठल का। धनिया का डंठल टेस्ट में बहुत लाजवाब लाता है। कोई भी रेसिपी में आप डाल देंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा बन मतलब लगता है। उसका इसी में सर्व कर देंगे पेस्ट। पेस्ट सर्व करने के बाद इसमें सर्व करेंगे मूंगफली के दाने। उसका इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, चलाएँगे, थोड़ा सा भूनेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे लगभग एक कप पानी। पानी ऐड करने के बाद में फिर इसमें डालते हैं जो कुटा हुआ मसाला था, जीरा, काली मिर्च और नमक। उसका इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद इसको चलाएँगे, लगभग पाँच मिनट तक इसे पकाएँगे। देख सकते हैं मेरा सूप बन चुका है। आप इस व्रत में आप इसे ज़रूर ट्राई करना इस नवरात्रि में। इस मेटाबॉलिज्म को एकदम बनाए रखता है, एकदम बॉडी को हेल्दी रखेगा। आप एक बार ले लें मतलब पी लेंगे, खा लेंगे तो आपको अच्छी तरीके से दिन भर खाना कुछ नहीं पड़ेगा। उसके बाद इसमें ऐड करते हैं चम्मच चम्मच सर्व करते हैं इसे। चम्मच में सर्व करने के बाद दिखाते हैं आपको, देख सकते हैं लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी मेरा व्रत का सूप बन के तैयार हो चुका है। फिर मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो।